नमस्कार, आप देख रहे हैं news4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। लोक आस्था का महापर्व छठ के समापन के साथ अब शादियों का सीजन जोरदार तरीके से शुरू हो जाएगा। बात करें बिहार राज्य समेत देश भर की, तो देश भर में दिवाली और अन्य त्योहारों के बीच हुए जोरदार व्यापार के बाद अब देश भर के व्यापारी आने वाले शादी सीजन के लिए तैयारियों में जुट गए हैं। बता दें कि बिहार में भी दिवाली के दौरान जबरदस्त व्यापार हुआ था और अब बिहार के व्यापारी शादी के सीजन का इंतजार कर रहे हैं। ऐसे में उम्मीद है कि आगामी 14 नवंबर से लेकर 13 दिसंबर के बीच ठीक एक महीने के बीच देश भर में 25 लाख शादियों होने का अनुमान लगाया जा रहा है और इन 25 लाख शादियों में ज़बरदस्त व्यापार होने की उम्मीद है। अब ऐसे में बिहार के व्यापारी शादियों के सीजन का इंतजार कर रहे हैं ताकि एक बार फिर से वो ज़बरदस्त व्यापार कर सके। बता दें कि देश जब आर्थिक संकट से जूझ रहा था तो अब देश रिकवरी के राह पर है। पिछले दो सालों से देश में काफ़ी आर्थिक संकटें आई, जिससे काफ़ी व्यापारियों को घाटा का सामना करना पड़ा। अब ऐसे में जब देश रिकवरी के राह पर है और शादियों का सीजन शुरू हो चुका है, सरकार के तरफ से भी शादियों के लिए अनेक अनुमति भी प्रदान कर दी गई है। तो ऐसे में अब व्यापारी इंतजार कर रहे हैं कि कब शादियों का सीजन शुरू हो और ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि इस साल देश भर में सबसे ज़्यादा शादियां होंगी, वो भी एक महीने के बीच में। ऐसे में ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि एक महीने के बीच में यानी शादियों के सीजन के पहले चरण में कुल 25 लाख शादियां होने का अनुमान है। बता दें कि इस वर्ष दिवाली के त्योहारी सीजन में हुए जोरदार व्यापार से उत्साहित होकर बिहार सहित देश भर के व्यापारी अब शादी के सीजन में बिक्री की तैयारियों में जुट गए हैं। उम्मीद है कि 14 नवंबर देव उठान एकादशी से 13 दिसंबर तक एक महीने के लिए शादियों का पहला चरण शुरू होगा। इस दौरान देश भर में लगभग 25 लाख शादियां होने का अनुमान है। इस सीजन में लगभग 3 लाख करोड़ रुपए से अधिक का व्यापार होगा। अकेले बिहार में लगभग 1.5 लाख से ज्यादा शादियों के होने का अनुमान है। सिर्फ पटना में ही लगभग 50 हजार करोड़ रुपए के व्यापार की संभावना है। कैट की आध्यात्मिक एवं वैदिक ज्ञान कमेटी के चेयरमैन तथा देश के विख्यात आचार्य श्री दुर्गेश तारे ने बताया कि सनातन धर्म में पुराणों के अनुसार भगवान विष्णु जब अपनी 4 महीने की लंबी नींद से जागते हैं, उस दिन को देव उठानी एकादशी अथवा प्रबोधिनी एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। यह दिन कार्तिक महीने में दिवाली के बाद शुक्ल पक्ष में दिवाली से 11वें दिन आता है। उन्होंने बताया कि तारों की गणना के अनुसार नवंबर महीने के 14, 28, 29 एवं 30 नवंबर तथा दिसंबर के महीने के 1, 6, 7, 8, 9, 11, 12 एवं 13 दिसंबर है। उसके पश्चात एक महीने 14 जनवरी तक तारा डूब जाता है, फिर दोबारा 14 जनवरी से मांगलिक कार्य प्रारंभ हो जाते हैं। श्री तारे ने आगे बताया कि गत 2 वर्ष के बाद इस वर्ष ही नवंबर दिसंबर में शादियों के इतने सारे मुहूर्त निकले हैं।
अगले वर्ष 2022 में भी 14 जनवरी के बाद से शादियों के अनेक मुहूर्त हैं। सनातन धर्म के अलावा आर्य समाज, सिख बंधु, पंजाबी बिरादरी सहित अन्य अनेक वर्ग हैं जो मुहूर्त के बारे में विचार नहीं करते, फिर भी सीजन में ही अन्य अनेक लोग भी शादी करेंगे। कैट Bihar चेयरमैन कमल नोपानी, अध्यक्ष अशोक कुमार वर्मा व महासचिव डॉक्टर रमेश गांधी ने कहा है कि शादियों की सीजन के अच्छे व्यापार की संभावनाओं को देखते हुए देश भर के व्यापारियों ने व्यापक तैयारियां की है। प्रत्येक शादी का लगभग 20 प्रतिशत खर्च वधु पक्ष एवं 80 प्रतिशत खर्च शादी को संपन्न कराने में काम करने वाली अन्य तीसरी एजेंसियों को जाता है। कैट Bihar के वरिष्ठ उपाध्यक्ष मुकेश नंदन व संयुक्त महासचिव आरसी मल्होत्रा ने बताया कि Bihar सहित देश भर में बैंक्वेट हॉल, होटल, खुले लॉन, फार्म हाउस एवं शादियों के लिए अन्य अनेक प्रकार के स्थान पूरी तरीके से तैयार हो चुके हैं। कैट पटना प्रमंडल अध्यक्ष प्रिंस कुमार राजू ने बताया कि इस एक महीने के शादी सीजन में लगभग पाँच लाख शादियों में प्रत्येक शादी में लगभग दो लाख रुपए खर्च होंगे। बता दें कि देश भर में कार्तिक महीने के शुक्ल पक्ष के साथ शादियों का सीजन शुरू हो जाएगा और ऐसे में Bihar राज्य भी शादियों की सीजन के लिए खासा उत्साहित दिख रहा है। बता दें कि जहां एक तरफ लोक आस्था का महापर्व छठ समाप्त हो चुका है, तो वहीं दूसरी तरफ अब Bihar छठ के बाद शादियों की सीजन की तैयारियों में जुट चुका है। बात करें Bihar की तो सिर्फ Bihar में डेढ़ लाख से अधिक शादियों के होने का अनुमान लगाया जा रहा है और बात करें Bihar की राजधानी पटना की तो सिर्फ पटना में पचास हजार से अधिक शादियों के अनुमान लगाए जा रहे हैं। इसके साथ यह भी अनुमान लगाया जा रहा है कि पटना के और साथ-साथ Bihar राज्य के अन्य क्षेत्रों के व्यापारियों को जबरदस्त व्यापार करने का मौका मिलेगा। उन्हें इस बार अच्छा खासा लाभ हो सकता है क्योंकि पूरे देश भर में 25 लाख शादियों के होने का अनुमान लगाया जा रहा है, वो भी शादियों के सीजन के पहले चरण में, यानी ठीक एक महीने के अंदर। उसके बाद Bihar राज्य में भी डेढ़ लाख से अधिक शादियों के होने का अनुमान है। तो ऐसे में Bihar राज्य में एक बार फिर से रोजगार बढ़ेंगे और साथ ही साथ व्यापारियों को व्यापार में अच्छा खासा लाभ भी शादियों से मिलने जा रहा है। अभी के लिए इतना ही। अन्य कई Updates के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।